Hello everyone, good morning to all of you. Welcome back my YouTube channel. This is Raj, your English master teacher. तो फ्रेंड्स, बीएसएससी बूस्टर में आप लोग का स्वागत है। तो चलिए आज हमारा साइंस का डे एट होने वाला है फ्रेंड्स। इससे पहले मैं साइंस का जो हमारा डे सेवन तक हो चुका है, बहुत सारे टॉपिक्स में करवा चुका हूँ। और ये हमारा आज पब्लिकेशन से पार्ट टू जो हमारा बुक आया हुआ है फ्रेंड्स उसका है, ठीक है, जो मंथली मैगजीन के नाम से है। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि सबसे पहले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन तक पहुंचे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला टॉपिक। फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा फ्रेंड्स आपके स्क्रीन पर, पानी के ऊपर, पानी के द्वारा ऊपर की तरफ लगाया गया बल क्या कहलाता है? तो पानी की तरफ ऊपर लगाया गया बल क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, उत्प्लवन बल। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, जैसे ही एक तरल पदार्थ की मुक्त सतह से गहराई कम होती है, तरल द्वारा डाला गया दबाव क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, कम हो जाता है। उत्क्षेप बल और भार कार्य करते हैं, तो तीन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट, विपरीत दिशाओं में। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर ये रहा सवाल आपके स्क्रीन पर, जहाज़ों की गति की में वृद्धि किस पर आधारित होता है? ये होता है फ्रेंड्स आर्किमिडीज का सिद्धांत। ऑप्शन नंबर चार का ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल नंबर फाइव, फटाफट आप लोग आंसर देंगे। ऊपरी प्रणोद और भार किसमें प्रयुक्त होते हैं? तो पाँच का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी, ठीक है, ऊपरी प्रणोद और भार विपरीत दिशा में प्रयुक्त होते हैं। क्लियर है। बर्फ पानी पर तैरती है क्योंकि इसका घनत्व क्या होता है? बर्फ जो है वो पानी पर तैरती है क्योंकि इसका घनत्व पानी से कम होता है। Option number B is correct. सापेक्ष घनत्व किसके बराबर होता है? तो सेवन का ऑप्शन देना है आपको, तो बताइए क्या हो जाएगा फ्रेंड, सेवन का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी करेक्ट, पदार्थ का घनत्व या फिर पानी का घनत्व। नेक्स्ट हमारा आठ नंबर सवाल ये रहा फ्रेंड्स, फटाफट आप लोग को इसका आंसर देना है। देखिए क्या कह रहा है कि यदि कोई वस्तु तैरती है तो वस्तु पर जल द्वारा लगाया जाने वाला उत्प्रेक्ष बल क्या होगा? तो आठ का ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी करेक्ट, वस्तु के भार से अधिक। नाइन नंबर क्वेश्चन ये रहा फ्रेंड्स, फटाफट आप लोग बताएंगे दाब को किस प्रकार परिभाषित किया जाता है? तो दाब को परिभाषित कैसे करते हैं? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा करेक्ट, प्रणोद प्रति एकांक क्षेत्रफल के द्वारा दाब को परिभाषित किया जाता है। दस नंबर सवाल, ठोस के पिघलने के दौरान इसका तापमान क्या होता है? दस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट, परिवर्तित नहीं होता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन, ऊंचाई पर उड़ते हुए विमान के कैबिन के अंदर दबाव कैसा होता है? तो ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी, बाहर की तुलना से बहुत ही अधिक होता है। बारह नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित कारणों में से किसके कारण बादल आकाश में तैरते हैं? तो बारह का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट, निम्न घनत्व के कारण।
ठीक है, नेक्स्ट स्लाइड हमारा थर्टीन नंबर सवाल ये रहा फ्रेंड्स। वस्तुतः किसी गैस द्वारा पात्र के दीवार पर लगाया गया बल गैस के अणुओं में क्या होता है? तेरह का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। अणुओं के दीवार से टकराने के कारण उनके संवेग में परिवर्तन होता है। नेक्स्ट हमारा thirteen fourteen number question, gas में आणविक गति के वितरण पर तापमान में वृद्धि के प्रभाव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो फोर्टीन का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है कि सबसे संभावित गति के साथ अणुओं का अंश क्या होता है? बढ़ता है, ये सत्य नहीं है। ठीक है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन, वह स्थिति जिसमें अणुओं आकर्षित अत्यधिक दृढ़ होती है। तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा ठोस में। सोलह नंबर क्वेश्चन, एक निश्चित तापमान पर वायु का दाब किसके अनुपातिक होता है? तो सोलह का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट, घनत्व के। नेक्स्ट हमारा सत्रह नंबर सवाल ये रहा फ्रेंड्स, फटाफट आप लोग इसका आंसर देंगे। क्या कह रहा है सत्रह नंबर सवाल? थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो थ्रस्ट प्रति इकाई क्षेत्र को क्या कहते हैं? सत्रह का ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी करेक्ट, दाब। जैसे ही एक अठारह नंबर क्वेश्चन, जैसे ही एक तरल पदार्थ की मुक्त सतह से गहराई बढ़ती है तो तरल द्वारा डाला गया दबाव क्या होगा? अठारह का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट, बढ़ जाता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन ये रहा फ्रेंड्स, फटाफट आप लोग इसका आंसर देंगे दोस्तों। किस तापमान पर पानी का घनत्व अधिकतम होता है? तो उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, चार डिग्री सेल्सियस पर। ठीक है, नेक्स्ट हमारा ट्वेंटी नंबर सवाल, एकांक पदार्थ के घनत्व को किसके रूप में परिभाषित किया जाता है? तो बीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट, द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन। नेक्स्ट हमारा ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन, निम्न में से किसका घनत्व जल के घनत्व से अधिक होता है? तो इक्कीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट, लोहे की कील। बाईस नंबर सवाल क्या कहता है? जब पानी से भरे हुए एक बीकर में एक कॉर्क को और लोहे की कील को रखा जाता है तो कॉर्क तैरता है, जबकि लोहे की कील क्या होती है? डूब जाती है। इसके पीछे का कारण क्या है? तो 22 का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है दोस्तों कि लोहे की कील का घनत्व तो पानी के घनत्व से क्या है? अधिक है, इसलिए वो तैरता है। तेईस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? निम्न में से कौन सा नियम गैस से संबंधित नहीं है? तो तेईस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी करेक्ट, जूल का नियम। चौबीस नंबर सवाल ये रहा फ्रेंड्स, फटाफट आप लोग इसका आंसर देंगे। किस विसरण के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? तो चौबीस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, गैसों के विसरण की दर उनके आयतन पर निर्भर करती है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा पच्चीस नंबर क्वेश्चन, चार्ल्स का नियम गैसों के किन दो गुणों के मध्य संबंध स्थापित करता है? तो पच्चीस का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, आयतन एवं ताप का। छब्बीस परम शून्य ताप होता है, तो छब्बीस का क्या हो जाएगा आंसर? आपको बताना है कि परम शून्य ताप जो होता है वो क्या होता है। तो छब्बीस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, ओके।
कौन सा गैसीय नियम स्थिर ताप पर गैस के दाब एवं आयतन के मध्य संबंध को प्रदर्शित करता है? तो सत्ताईस का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, बॉयल का नियम। नेक्स्ट हमारा अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, गैस की मात्रा व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, दाब के। ठीक है, उनतीस नंबर सवाल ये रहा, स्थिर दाब पर किसी गैस के ताप में वृद्धि करने पर उसके आयतन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उनतीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उस पर प्रभाव क्या पड़ेगा, वो बढ़ जाएगा। तीस नंबर क्वेश्चन, किस जिस तापमान पर किसी गैस का आयतन शून्य हो जाता है उसको क्या कहते हैं? तो तीस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी करेक्ट, परम शून्य तापमान। इकतीस नंबर क्वेश्चन ये रहा दोस्तों, गैस का कौन सा गुण इन्हें संवहन बनाता है? इकतीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, संपीड्यता। निम्न में से कौन विस्तृत नहीं है? बत्तीस नंबर सवाल, बत्तीस का ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, मेथी पाउडर। ठीक है, नेक्स्ट हमारा थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन ये रहा दोस्तों, गैसों के अनुगति सिद्धांत के आधार पर निम्नलिखित में से असत्य कथन को पहचानना है। तो थर्टी थ्री का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। ये हमारा असत्य है कि गैसीय अणुओं के मध्य सशक्त आकर्षण बल कार्य करता है। नेक्स्ट हमारा थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन ये रहा, अभिलाक्षणिक गैस समीकरण भी P V is equal to N R T किस गैस के लिए सही प्रकार से लागू होता है? तो थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, आदर्श गैस। नेक्स्ट सवाल थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन, मटर के पौधों में प्रतान की वृद्धि किसके कारण होती है? तो पैंतीस का क्या हो जाएगा friends, option number C correct, प्रतान की उन कोशिकाओं में तीव्र विभाजन के कारण जो अवलंबन से दूर होती है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा छत्तीस नंबर क्वेश्चन, छत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है फ्रेंड्स कि एक यूनियस जो जिसमें पिता वंशागत किया गया है एक एक्स गुणसूत्र है, किस प्रकार बच्चा बच्चा बनेगा? ठीक है, तो छत्तीस का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट, लड़की हो जाएगी। नेक्स्ट हमारा सैंतीस नंबर क्वेश्चन, मटर के एक शुद्ध लंबे पौधे टीटी आर एक शुद्ध बौने पौधे टीटी संकरण कराया गया है, एफ टू पीढ़ी में शुद्ध लंबे पौधे और बौने पौधे का अनुपात क्या होगा? तो थर्टी सेवन का क्या हो जाएगा friends, option number C correct, one is to one. Next अड़तीस नंबर सवाल क्या कहता है कि मटर के पौधों में पाए जाने वाला गुण निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो अड़तीस का ऑप्शन नंबर ए की झुर्रीदार बीज।
नेक्स्ट उनचालीस नंबर क्वेश्चन, रिक्त स्थान में सबसे उपयुक्त विकल्प भरे। यदि एक पौधे का समजीनी, ठीक है, जिसे हम लोग जीनोटाइप कहते हैं, टी टी आर आर है, तो समलक्षणी फेनोटाइप होगा किसका? तो उनचालीस का ऑप्शन नंबर सी, बौना और गोला, गोल। मादा के अनिस, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, मादा के अनिषेचित अंडे में क्या होते हैं? तो चालीस का क्या हो जाएगा friends, option number B correct, X chromosome. इकतालीस नंबर क्वेश्चन पढ़ लीजिए आप लोग फटाफट कि मानव शरीर की कोशिकाओं में क्या पाया जाता है? तो इकतालीस का क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, मानव शरीर में कोशिकाओं में क्या पाया जाता है? तेईस जोड़ी गुणसूत्र, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट। बयालीस नंबर क्वेश्चन ये रहा फ्रेंड्स, फटाफट आप लोग को आंसर देना है दोस्तों। बच्चों का लिंग किससे प्राप्त होने का वंशानुगत गुणसूत्र द्वारा निर्धारित करती है? तो बयालीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, पिता के गुणसूत्र पर डिपेंड करती है। किस प्रकार का पुनर्जनन अधिक विविधता ला सकता है? तो तैंतालीस का क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, लैंगिक। चौवालीस नंबर क्वेश्चन ये रहा फ्रेंड्स, फटाफट आप लोग को बता देना है कि पीढ़ी एफ वन में दिखाई जाने वाला लक्षण है कौन सा? फोर्टी फोर का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट, प्रबलता। नेक्स्ट हमारा फोर्टी फाइव नंबर सवाल, मानव में नर युग्मज निम्नलिखित में से कौन से गुणसूत्र का वाहक होता है? तो पैंतालीस का ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी करेक्ट, या तो एक्स या फिर वाई गुणसूत्र। ठीक है, नेक्स्ट हमारा छियालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है मित्र कि आ, किसने सजीव वस्तुओं में लक्षणों की अनुवांशिकता के सिद्धांतों के प्रतिपादन में योगदान दिया है? तो छियालीस का option number D correct, Gregor Johann Mendel. सैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या कहता है कि मटर के पौधे पर मेंडल के प्रयोगों में कुछ निष्कर्ष दिए गए हैं, जिनमें से एक के अलावा अन्य सभी सही है। गलत निष्कर्ष को आपको चयन करना है फ्रेंड्स। तो सैंतालीस का ऑप्शन नंबर बी गलत है। प्रत्येक युग्मज में एक ही जीन के दो प्रतिरूप होते हैं, यही गलत है, बाकी सब आपका ऑप्शन सही है। नेक्स्ट अड़तालीस नंबर सवाल क्या कहता है मित्र कि वैज्ञानिक मेंडल का निधन कब हुआ था? वैज्ञानिक जो कि ग्रेगर जॉन मेंडल है, उनका निधन कब हुआ था दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, अठारह सौ चौरासी में। नेक्स्ट, आमतौर पर मेंडेलियन कारक क्या कहलाते हैं? उनचास का option number B correct, gene कहलाते हैं। महिला रोगाणुओं कोशिका जिसको जर्म सेल में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है मित्र? आज का और लास्ट सवाल तेईस होती है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब कर दें हमारे चैनल को, बेल आइकन को क्लिक करें मित्र, ताकि सबसे पहले वीडियो का बीएसएससी का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन तक पहुंचे। ठीक है, तो बहुत जल्द मैं एक नया सेशन लेकर आने वाला हूं जो कि हमारा सीजीएल और जीडी के लिए होने वाला है मित्र। तो चलिए आज के लिए इतना ही, bye bye, take care, have a nice day, मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे मित्र।